नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करने वाले हैं इस वीडियो में EPFO SSA के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। मेरे भाई इसका जो टाइपिंग का कट ऑफ है कितना रह सकता है, इसका जो फाइनल कट ऑफ है कितना रह सकता है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा अगर आपको सारी चीज़ों को समझना है विस्तार से। सारी चीज़ों को एनालिसिस करके बताएंगे कि इसका जो कट ऑफ है कितना जा सकता है, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। देखिए ऐसा है कि आपको भी पता है कि आपका जो एग्ज़ाम है इसमें जो है चार सेक्शन से आपके सवाल पूछे गए थे, ठीक है। जनरल एप्टीट्यूड यानी कि मैथ, जनरल नॉलेज, और फिर ती, तीसरा था आपका क्वांटिटी एबिलिटी, और चौथा था general with English, general English था आपका, फिर पांचवा था आपका कंप्यूटर, ठीक है। अगर बात करें हम मैथ से, तो भैया मैथ से आपके जो है तीस प्रश्न आपसे पूछे गए थे, ठीक है। तीस प्रश्न पूछे गए थे दोस्तों मैथ से। और दूसरे वाले की बात करें तो भैया जनरल नॉलेज, ठीक है, तो जीके से जो आपके सवाल पूछे गए थे जनरल नॉलेज या फिर जनरल अवेयरनेस, इससे जो सवाल पूछे गए थे यहाँ से भी तीस सवाल पूछे गए थे आपके। अगर बात करें तीसरे पॉइंट की तो भैया तीसरे नंबर पर आपका आता है एबिलिटी, ठीक है, तो ये रीजनिंग वगैरह है, ठीक है, तो इससे भी आपके तीस सवाल पूछे गए थे। और अगर चौथे वाले की बात करें तो भैया चौथे नंबर पर आपका आता है इंग्लिश, ठीक है, चौथे नंबर पर आपका आता है इंग्लिश, तो यहाँ से आपके पचास सवाल पूछे गए थे इंग्लिश से, ठीक है। और बात करें पाँचवें पॉइंट की, पाँचवें पॉइंट पर आपका आता है कंप्यूटर, ठीक है, तो जो कंप्यूटर कंप्यूटर से आपके सवाल पूछे गए थे ये दस सवाल पूछे गए थे। तो अगर टोटल की बात करें दोस्तों तो डेढ़ सौ प्रश्न आपसे पूछे गए थे और प्रत्येक प्रश्न आपका चार मार्क्स का था। ये गुणे चार कर दीजिए आप, ठीक है, पंद्रह चौका साठ, छः सौ का आपका जो पूर्णांक है यह बन रहा है। और इसके लिए जो आपको टाइम दिया गया था दो घंटे तीस मिनट दिए गए थे, टोटल ढाई घंटे आपको दिए गए थे, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों हम फेज टू की, तो भैया इसमें जो है आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट होगा, जिसमें आपकी स्पीड टेस्ट की जाएगी, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी की। इंग्लिश और हिंदी की स्पीड जो है दोस्तों आपकी टेस्ट की जाएगी फेज टू में। इसमें क्या है दोस्तों कि इंग्लिश जो आपका टाइपिंग होगा ये ती सॉरी पैंतीस वर्ड पर मिनट होना चाहिए इंग्लिश का टाइपिंग। अगर वहीं बात करें हिंदी के टाइपिंग की, तो हिंदी का जो टाइपिंग है दोस्तों तीस वर्ड पर मिनट होना चाहिए। एक मिनट में आपको तीस वर्ड टाइप करने हैं हिंदी के, और एक मिनट में पैंतीस वर्ड आपको टाइप करना है हिंदी का, ठीक है। तो यह आपका qualifying nature. Final merit list जो बनेगा आपका फर्स्ट सीबीटी का जो एग्ज़ाम हुआ है दोस्तों डेढ़ सौ प्रश्न का छः सौ मार्क्स का, ठीक है, उसी के बेस पर बनेगा और यह चीज़ आपका क्वालिफाइंग नेचर होगा। तो भैया कुछ इस तरीके का अपडेट है फेज़ टू के बारे में। आइए समझ लेते हैं कि इसका जो एग्ज़ाम है कब से कब तक हुआ था, जो एवरेज मार्क्स है दोस्तों कितना बन रहा है। तो भैया देखिए अगर बात करें हम इसके एग्ज़ाम की, तो आपको भी पता है कि चार दिन में आपका ये जो एग्ज़ाम है इसको कंडक्ट कराया गया।
18 से 23 अगस्त तक आपका जो ये एग्ज़ाम है इसको कंडक्ट कराया गया और टोटल आठ शिफ्टों में आपका यह जो एग्ज़ाम है इसको करवाया गया था। अगर हम बात करें दोस्तों 21 अगस्त के सेकंड वाले शिफ्ट की, ठीक है, 21 अगस्त के सेकंड वाली शिफ्ट की, तो आपका इसमें जो एवरेज मार्क्स बन रहा है, एवरेज मार्क्स, ठीक है, तो इसमें जो आपका एवरेज स्कोर बन रहा है दोस्तों दो सौ पंचानवे प्लस बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, सारे डाटा को एनालिसिस करने के बाद जो चीज़ें निकली हैं वही आप तक शेयर कर रहे हैं। भाई अगर बात करें हम इक्कीस सेकंड वाले की, इक्कीस तारीख के सेकंड वाले शिफ्ट की, तो दो सौ पंचानवे प्लस आपका जो एवरेज स्कोर है यह बन रहा है। और अगर बात करें वहीं हम बाईस के फर्स्ट वाले शिफ्ट की, तो भैया बाईस के फर्स्ट वाले शिफ्ट को बता दें, इनका जो स्कोर बन रहा है तीन सौ प्लस बन रहा है बाईस के फर्स्ट वाले शिफ्ट में, ठीक है। और वहीं बात करें हम तेईस के फर्स्ट वाले शिफ्ट की, जो तेईस का फर्स्ट वाला शिफ्ट है दोस्तों, इनका जो एवरेज स्कोर बन रहा है दो सौ अट्ठानवे प्लस बन रहा है, ठीक है। और वहीं बात करें तेईस के सेकंड वाले शिफ्ट की, तो भैया सेकंड वाले शिफ्ट का बता दें, इनका जो एवरेज स्कोर बन रहा है ये बन रहा है आपका तीन सौ दो प्लस। तो ये जो चार शिफ्ट हैं दोस्तों आपके, एक दो तीन चार, ये जो आपके चार शिफ्ट हैं यह बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल के प्रश्न आपको देखने को मिले थे इसमें, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा टफ लेवल का प्रश्न इस शिफ्ट में देखने को मिला था। और इसके बाद जितने भी शिफ्ट आपको बताएंगे दोस्तों उसमें मॉडरेट लेवल के प्रश्न आपको देखने को मिले थे। यही चार शिफ्ट आपका बहुत ही ज़्यादा हाई था। ऐसे में मानकर चलिए कि नॉर्मलाइजेशन में इसमें काफ़ी ज़्यादा मार्क्स आपके इंक्रीज होते हुए देखे जा सकते हैं, समझ रहे हैं। तो इसमें आपका जो मार्क्स है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाला है। और इसके बाद वाले शिफ्ट की बात कर लेते हैं जिसमें मॉडरेट लेवल के प्रश्न आपसे पूछे गए थे, तो आइए उसके बारे में भी समझ लेते हैं। अगर हम बात करें 21 अगस्त के पहले वाले शिफ्ट की, तो इसमें जो है दोस्तों आपके 310 प्लस नंबर एवरेज स्कोर बन रहा है, ठीक है। अगर बात करें वहीं 18 अगस्त के पहले वाले शिफ्ट की, तो भैया इसमें क्या है, इसमें आपका 20 प्लस स्कोर बन रहा है एवरेज स्कोर, ठीक है। अगर वहीं बात करें 22 अगस्त के सेकंड वाले शिफ्ट की, तो सेकंड वाले शिफ्ट में क्या है दोस्तों कि 325 प्लस स्कोर बन रहा है। और बात किया जाए 18 अगस्त के सेकंड वाले शिफ्ट की, तो इसमें इसमें जो है आपका 335 प्लस स्कोर बन रहा है। तो भैया देख लीजिए, सारी चीज़ों का एनालिसिस करके यह डाटा निकाला गया है, ठीक है। और इसमें जो ये चार शिफ्ट आपके बच रहे हैं दोस्तों, ये जो चार शिफ्ट आपको लास्ट में बताए हैं, इसमें मॉडरेट लेवल के प्रश्न आपको देखने को मिले थे और इनका जो एवरेज स्कोर है कुछ निम्न प्रकार। तो इस हिसाब से देखा जाए दोस्तों, इसका जो कट ऑफ है टाइपिंग का कितना रह सकता है और फाइनल कट ऑफ कितना रह सकता है, तो आइए इसके बारे में भी आपको बता देते हैं। अगर हम बात करें टाइपिंग के कट ऑफ की, तो यहाँ पे लिख दे रहे हैं हम ठीक है, टाइपिंग कट ऑफ अगर इसकी बात करें मेरे भाई तो इसका जो टाइपिंग का कट ऑफ है कौन से कैटेगरी के लिए कितना जा सकता है, तो आइए इसके बारे में समझ लेते हैं। अगर बात करें हम you are category की तो भैया तीन सौ बासठ नंबर तक आपको देखने को मिल सकते हैं, इतना कट ऑफ आपका जाने वाला है दोस्तों टाइपिंग कट ऑफ, ठीक है। और अगर बात करें हम ई डब्ल्यू एस की तो ई डब्ल्यू एस वालों का रह सकता है टाइपिंग कट ऑफ तीन सौ पचपन प्लस। जितने भी बता रहे हैं सब में प्लस कर लीजिए, एक दो नंबर आगे पीछे हो सकते हैं दोस्तों। और अगर बात करें हम ओबीसी की तो भैया ओबीसी एनसीएल की अगर बात करें तो 360 प्लस आपका अगर बन रहा है स्कोर तो आपका हो जाएगा। और बात करें अगर एससी कैटेगरी की तो एससी वालों का भी बता देते हैं, एससी वालों का अगर 335 प्लस स्कोर बन रहा है दोस्तों, 335 है ये, ठीक है, 335 प्लस अगर स्कोर बन रहा है तो हो जाएगा। एसटी कैटेगरी की बात करें तो इनका जो टाइपिंग का कट ऑफ रहने वाला है 325 अगर प्लस बन रहा है आपका तो हो जाएगा। ई एस एम की बात कर लेते हैं एक्स सर्विसमैन की, तो इनका जो कट ऑफ बनेगा टाइपिंग कट ऑफ ढाई सौ अगर बन रहा है इनका तो हो जाएगा ढाई सौ प्लस। तो भैया कुछ निम्न प्रकार से आपका जो कट ऑफ रह सकता है टाइपिंग के लिए, आइए समझ लेते हैं कि इसका जो फाइनल कट ऑफ है कितना रह सकता है। अगर बात करें दोस्तों फाइनल कट ऑफ की तो भैया जो फाइनल कट ऑफ रहने वाला है यह यह you are category के लिए रह सकता है 400 प्लस, ठीक है, 400 प्लस नंबर अगर आपके बन रहे हैं दोस्तों तो हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और वहीं बात करें ई डब्ल्यू एस की तो भैया इनके लिए रह सकता है तीन सौ बानवे प्लस, ठीक। और बात करें हम ओबीसी कैटेगरी की, ओबीसी एनसीएल की अगर बात करें हम तो इनका जो कट ऑफ रह सकता है यह रह सकता है तीन सौ बानवे प्लस सेम, ठीक है। ई डब्ल्यू एस और ओबीसी का लगभग सेम ही रहता है दोस्तों, एक दो नंबर आगे पीछे देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और बात करें हम एससी कैटेगरी की तो भैया एससी कैटेगरी में बता दें जो फाइनल कट ऑफ रहने वाला है आपका 375 प्लस रह सकता है एससी कैटेगरी में, ठीक है। और एसटी वालों का बता दें 365 प्लस रह सकता है। और बात करें ई एस एम की तो ई एस एम के जो कट ऑफ बनने वाला है 300 प्लस नंबर तक देखने को आपको मिल सकता है फाइनल कट ऑफ, ठीक है। तो भैया कुछ निम्न प्रकार से आपका जो फाइनल कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। इसके रिजल्ट के बारे में अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है दोस्तों। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके बारे में अगर कोई कुछ भी अपडेट आता है तो सबसे पहले हम आपको यहाँ से प्रोवाइड कर देंगे, वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।